अगर गीतों की बात की जाए उनकी बहुत सी गजले बहुत मारूफ सिंगरस ने गाई हैं जो आपकी जबान पर रही होंगी मैं ये मतला और ये गजल उनकी सुना दूँ तो आपको एहसास हो जाएगा उनकी गजल की मखबूलियत और अजमतों का कि जिन्दगी तूने लहु दे के दिया कुछ भी नहीं तेरे दामन में मेरे वास्ते है क्या कुछ भी नहीं दिल भी एक जिद पे अड़ा है किसी बच्चे की तरह या तो सब कुछ ही इसे चाहिए या कुछ भी नहीं जिसे लिखने में मुर्रिक सफाद भर दे ये कमाल जनाब राजेश रिड़ी साहिब का है मुंबई से तश्रीफ लाए नहाया संजित की और खुलूस के साथ आप समात करिए तिशनगी दिल की बुझाना तो खबर कर देना अश्क आँखों में छुपाना तो खबर कर देन हमने कुछ गीत लिखे हैं जो सुनाने हैं तुम्हें तुम कभी बजम सजाना तो खबर कर देना जोरदार तालियों से इस्तक्बाल कीजिए आले में अदब के महभूब शायर जनाबेर राजेश रिड़ी साथ शुक्रिया और सबसे पहले सदर साब बाइश चांसलर साब और खासर से इस इंटिग्रल यूनिवरस्टी के सब दोस्तों को जिनमें आप लोग शामिल हैं फैकल्टी शामिल हैं मैं तरसल ये गजीब इत्फाक है कि अभी 26 तारीकों में एक और यूनिवरस्टी में बुपाल में टेगोर यूनिवरस्टी में इसी तरह के नाजवान इसी तरह से के इनर्जी से बरे हुए लोग और दो दिन बाद एक और यूनिवरस्टी एक और नौजवान सुनने वाले की तादाद बहुत अच्छा लग रहा है कि एक लगातार मैं इस तरह के ओडियस में अपनी बात कहने उन से जुनने की कोशिश कर रहा हूं उसी प्या महार महबत की बाते सुनी एंजॉय किया अपने डंक से उसको सेलेबरेट भी किया मैं जैसा हिलाल भाई ने बताया कि आप जिस उमर में हैं यह उमर है एंजॉय करने की लेकिन इसके साथ साथ हमें सिफ एक दूसरे को देखना ही नहीं है लड़का लड़की को देखे महबूबा है और वो है जिन्दगी बेश है वो है जिन्दगी वो आपको मरते दम तक आपकी महबूबा है और आप उसके महबूब है और उसके सारे रिष्टे जो है वो तनाव प्यार महबत दर्द तकलीफ यह सब जिन्दगी और आपके साथ बने रहेंगे तो उसको मत भ रहें ये शेयर ये शायरी ये सब आज इसमर में कल और होंगे कल किसी और जगे होंगे लेकिन जिन्दगी हमेशा साथ रहेगी ये उसके हवाले से मैं आपके कुछ शेयर अपके साथ शेयर कर रहा हूं मैं ताज़ा शेयर और एक ताज़ा घजल पेश करूँगा उससे पहले एक जरूरी शेयर आज़ादी के 75 वा हम बना रहे हैं सालगी रहे हैं लेकिन आज़ादी के 75 बरस बाद भी आप जो बच्चे यहां पढ़ रहे हैं आप जानते होंगे कि माबाप ने आपको यहां कैसे पहुंचाए है और कैसे उसको लिभा रहे हैं तो हमारी आम ज़न्दगी का सच 75 बरस बाद भी जो है वह मैं आपको जिस वक्त खाली हाद घर जाता हूं मैं है वाँ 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 वा देखें जिन्दगी का सच, रोज मर्रा का, आप क्यों मरो हो, हम सब लोग ये जो सच को जी रहे हैं, हम लोग को जाला जी रहे हैं, देखें, किसी दिन, जिन्दगानी में करिश्मा क्यों नहीं होता, किसी दिन, जिन्दगानी में करिश्मा क्यों नहीं होता, मैं हर दिन, जा किसी दिन जिन्दगानी में करिश्मा क्यों नहीं होता मैं हर दिन जाक तो जाता हूं जिन्दा क्यों नहीं होता क्या कहने वाँ मेरी एक जिन्दगी के कितने हिस्सेदार है लेकिन किसी की जिन्दगी मेरा हिस्सा क्यों नहीं होता क्या कहने वाँ मेरी एक जिन्दगी के कितने हिस्सेदार है लेकिन किसी की जिन्दगी में मेरा हिस्सा क्यों नहीं होता और एक और यह शेर आप लुग थोड़े और बड़े होंगे और किसी फिल्ड में जाएंगे और यह शेर देखिए क्या तमाशा है क्या तमाशा है कि ठक कर रात को मर जाएंगे क्या तमाशा है कि ठक कर रात को मर जाएंगे सुबह फिर हम कबर से उठेंगे दफ्तर जाएंगे क्या तमाशा है कि ठक कर रात को मर जाएंगे सुबह फिर हम कबर से उठेंगे दफ्तर जाएंगे और आपके अमर का शेर इर्शाद महबत में सिर्फ तो हाध मलाना गले मिलना और यही से कुछ नहीं होता बहुत कुछ होता है और उसको एक अदूसरा पहलू भी होता है जो हमें सब को जन्देगी बेखें कि बेशक एक आशू देकी नाजुक शेयर है प्यार से सुनिये एक आशू कौरे कागस पर गिरा एक आशू कोरे कागस पर गिरा और अधूरा खत मुकम्मल हो गया वाँ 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 एक आशू कोरे कागस पर गिरा और अधूरा खत मुकम्मल हो गया शुक्रिया और हमें तरनुम से घजल इरिशाद, इरिशाद, इरिशाद हम जी रहे हैं जान तुम्हारे बगेर भी बही आप प्यार से सुने यार हम जी रहे हैं जान तुम्हारे बगेर भी हर दिन गुजर रहा है हर दिन गुजर रहा है गुजारे बगेर भी वाप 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 शुक्रिया आप वाव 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 जी रहे हैं जान तुम्हारे बगैर भी हर दिन गुजर रहा है गुजारे बगैर भी हम जी रहे हैं जान और शेर देखें इरशाद शेपर भाइद देखे सब के लिए किनारे पे होता नहीं कोई सब के लिए किनारे पे होता नहीं कोई सब के लिए किनारे पे होता नहीं कोई कुछ लोग डूबते हैं, कुछ लोग डूबते हैं, पुकारे मगेर भी कुछ लोग डूबते हैं, पुकारे मगेर भी हम जी रहे हैं जान, तुम्हारे मगेर भी और यह शेयर आज का सच, हिंदोस्तान का सच, हमारे 24 घंटे या 24 हर साल के कहीं न कहीं कुछ न कुछ हार जीत, इलेक्शन सब चलता है, लेकिन यह हार जीत कैसे होती हैं, यह आप देखें शब्दे हम जी रहे हैं जान, तुम्हारे बगएर जीतने वालों के दौर में जीते बगएर जीतने वालों के दौर में जीते बगएर जीतने वालों के दौर में कुछ लोग हार जाते हैं, कुछ लोग हार जाते हैं, हारे बगएर भी हारे बगएर भी हारे बगएर भी हम जी रहे हैं जान, और रिशेदे के खास ऐसे भी हैं जो डूब गए दिल के साथ साथ ऐसे भी हैं जो डूब गए दिल के साथ साथ दरिया में अपनी नाओ दरिया में अपनी नाओ उतारे बगएर भी अरे वाव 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 राजर साथ रहा हम सूरा शेर के दिया वाव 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 ऐसे भी हैं जो डूब गए दिल के साथ साथ ऐसे भी हैं जो डूब गए दिल के साथ साथ दरिया में अपनी नाओ उतारे बगएर भी हम जी रहे हैं जान तुम्हारे बगएर भी हर दिन गुजर रहा है गुजारे बगएर भी शुक्रिया और जानते से पहले एक घजल के तीन चार शेर वो घजल जिसने मुझे प्यार दिया पहचान दी और आप लोगों तक पहचाया इस यूरिस्टी में पहली बार आया हूँ तो यह घजल और शेर आपको देता जाओं यह सुने प्यार सा सुनिया यह घजल पंकजदास साब की आवाज में बहुत पहले आपने टीवी पर कैसिट्स में सीडीज में सुन सुके होंगे शायद फिर भी देखे यहां हर शक्स हर पल हादसा होने से डलता है यहां हर शक्स हर पल हादसा होने से डलता है किलोना है जो मिटी का फना होने से डलता है खिलोना है जो मिटी का फना होने से डलता है औरे खाश शेर मेरे दिल के किसी कौने में एक मासूम सा बच्चा मेरे दिल के किसी कौने में एक मासूम सा बच्चा बड़ों की देखकर दुनिया मेरे दिल के किसी कौने में एक मासूम सा बच्चा बड़ों की देखकर दुनिया बड़ा होने से डलता है और शेर खास हाज के इनसान के नाम नबस में जिल्दगी इसके नखाबू मात पर इसका नबस में जिल्दगी इसके नखाबू मात पर इसका मगर इनसान फिर भी कब खुदा होने से डलता है किलोना है जो मिटी का फना होने से डलता है और किसल का आखरी शेर इरिशाद बच्चों आप लोगों ने भी सुना और पढ़ा होगा कि अरपती खरपती लोग भी खुदकुशी कर जाता है पर लब जिन्दगी में पैसा, सहुलियस, एश आराम इससे बच्चता नहीं कोई और हर आदनी को जिन्दगी में वो पल्स जरूर आता है उसके से जिन्दगी में कि वो कहता है भाई मुझे वापस भूला ले बहुत हो गया लेकिन वो जब पल आता है अजब ये जिन्दगी की कैद है दुनिया कहल इंसां अजब ये जिन्दगी की कैद है दुनिया कहल इंसां रिहाई मांगता है और रिहा होने से डरता है अच्छा है वह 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 क्या कहने ड़कता है